नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। आज का जो मेरा विषय है वह लीक से हटकर है। यह हिंदी साहित्य के छात्रों के लिए 20 मेरे टिप्स हैं जो जीवन भर आपके काम आएंगे। यदि हिंदी साहित्य को विषय को लेकर आपका कोई बड़ा लक्ष्य है, कुछ बड़ा हासिल करना चाहते हैं, तो ये जो 20 बातें जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। यदि आपका इसका अनुपालन सुनिश्चित कर लेते हैं, इन बातों को यदि आप समझ लेते हैं और यदि इसी तरीके से आप पढ़ाई करते हैं तो निश्चित रूप से आप किसी भी परीक्षा में सफलता जरूर हासिल करेंगे। तो मुझे आशा ही नहीं, विश्वास है कि आप इसे ध्यान से सुनेंगे। तो पहला तो यह है कि हिंदी साहित्य में जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण है वह है टेक्स्ट बुक को पढ़ना। चाहे कविता हो, चाहे कहानी हो, चाहे नाटक हो, चाहे उपन्यास हो, जो भी आपके सिलेबस में शामिल है पाठ्यक्रम में, जैसे गोदान है या फिर राग दरबारी है, मैला आंचल है या फिर कामायनी है, मतलब जो भी टेक्स्ट बुक आपके पाठ्यक्रम में शामिल है, चाहे यूपीएससी का हो, चाहे पीसीएस का हो, पीएससी का हो, या फिर ugc net jrf का हो, या फिर कॉलेज के एग्जाम्स में, तो टेक्स्ट बुक को पढ़ना बहुत ज़रूरी है। टेक्स्ट बुक को पढ़ने से क्या होता है, एक तो आपकी अवधारणा स्पष्ट हो जाएगी कि जो लेखक है या कवि है किस अवधारणा को लेकर, किस उद्देश्य को लेकर उन्होंने उसको लिखा है। उसके बाद उसमें कौन-कौन से पात्र हैं, उनके संवाद क्या हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको पता चल जाएंगी। तो आधी तो आपकी तैयारी तो ऐसे ही हो जाती है, भले ही बाद में उसकी आलोचना समालोचना पढ़ते हैं या अर्थ वगैरह की जो किताबें पढ़ते हैं व्याख्या की, वो तो ज़रूरी है ही, लेकिन सबसे पहले आप टेक्स्ट बुक को पढ़ें। इससे एक फ़ायदा यह होगा कि आपकी भाषा शुद्ध होगी और आपकी अवधारणाओं की समझ विकसित होगी और साहित्य से आपको प्यार होगा, क्योंकि साहित्य अन्य विषयों से हटकर है। साहित्य के लिए को पढ़ने के लिए आपको उसमें रुचि होना और उस विषय से प्यार करना बहुत ही आवश्यक है। तो आप हमेशा टेक्स्ट बुक को ज़रूर पढ़ें, चाहे गोदान है, गबन है, सेवा सदन कर्मभूमि है, या फिर मैला आंचल है, राग दरबारी है, तमस है, झूठा सच है, ये तो उपन्यास हो गए। कविता में जैसे कामायनी है या फिर कोई अन्य रचनाएं हैं, राम की शक्ति पूजा है, तो टेक्स्ट बुक को कितना भी कठिन हो आप जरूर पढ़ें और बार बार शब्दकोश देखकर समझने का प्रयास करें। दूसरा जो महत्वपूर्ण, दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है, आप शुरू से ही, मतलब जैसे आप हिंदी साहित्य के छात्र बन जाते हैं, उच्चारण की शुद्धता पर ध्यान दें। मतलब हम शब्दों का उच्चारण कैसे करते हैं, उच्चारण की शुद्धता पर शुरू से ध्यान दें, क्योंकि हिंदी जो है ध्वन्यात्मक भाषा है, जैसा हम बोलते हैं वैसा ही हम लिखते हैं। तो यदि आप उच्चारण शुद्धता के साथ करते हैं तो निश्चित रूप से आप वर्तनीगत अशुद्धियाँ, स्पेलिंग जो मिस्टेक्स आप लिखने के दौरान करते हैं वे आप नहीं करेंगे। तो दूसरी बात क्या हो गई, उच्चारण की शुद्धता पर ध्यान रखना। इसके बाद जो तीसरी बात है, जो हिंदी के जो शिक्षक होते हैं उनको सर्वाधिक नफरत किस बात से होती है, घृणा किस बात से होती है? वर्तनीगत जो अशुद्धियाँ होती हैं आपके लेखन के दौरान, जब आप हिंदी में उत्तर लिख रहे हैं और लिखने की वर्तनी संबंधी गलतियाँ करते हैं, है ना, स्पेलिंग मिस्टेक्स करते हैं, तो वह उनको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता है, नंबर कटता चला जाता है। इसके बाद जो आपकी लिखावट है वह बहुत ही आकर्षक और साफ सुथरी होनी चाहिए। भले आपकी लिखावट या हैंड राइटिंग बहुत ही सुंदर नहीं है, तब भी आपको प्रयास ये करना है कि वह पढ़ने में बहुत आसानी से समझ में आ जाए। मतलब जो आपका मूल्यांकन करता है, जो शिक्षक हैं, उनको बहुत ज़्यादा प्रयास करने की आवश्यकता ना हो। मतलब आपको अपना उत्तर पढ़ने के लिए बाध्य कर देना है मूल्यांकनकर्ता को, तो निश्चित रूप से आपको बहुत ही अच्छे अंक प्राप्त होंगे। तो ये दूसरे तो तीसरी बात यह है कि आपको अपनी वर्तनी को, वर्तनी पर ध्यान देना है, स्पेलिंग मिस्टेक्स नहीं करना है और आपकी लिखावट साफ सुथरी होनी चाहिए और वह आकर्षक भी होनी चाहिए यदि हो सके तो। और एक बात और बोलता हूँ, आपको बार बार काट छाँट ना करें, और यदि आपको कहीं कुछ शब्दों को काटना भी पड़ गया तो एक सीधी लाइन से धीरे से उसको प्यार से काट दें, है ना, ताकि वह भद्दा ना दिखे। इसके बाद है अवधारणाओं को समझ कर याद करना। विभिन्न अवधारणाएं होती हैं, जैसे मार्क्सवाद है, उत्तर आधुनिकतावाद है, मनोविश्लेषणवाद है। देखिए थोड़ा बहुत तो याद करना पड़ता है, बिंदुओं को तो हमको ध्यान में रखना पड़ता है और याद तो करना ही पड़ता है, लिखित परीक्षा के लिए हो या फिर आप ऑब्जेक्टिव टाइप का परीक्षा दे रहे हो। लेकिन अवधारणाओं की समझ विकसित करना, अवधारणाओं की समझ विकसित करने के लिए आपको पारिभाषिक शब्दावली की जो किताब आती है उनको पढ़ना पड़ेगा। मतलब जो अवधारणाएं हैं, जो कॉन्सेप्ट हैं, विभिन्न कॉन्सेप्ट हैं, उनको आपको समझ कर याद करना है, उनको समझना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए सिर्फ गाइड वगैरह जो मार्केट में मिलते हैं उनके भरोसे न रहें, स्तरीय और प्रमाणिक पुस्तकों का अध्ययन करें ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। जैसे प्रगतिवाद क्या है, प्रगतिवाद का उद्भव क्यों हुआ, वह किससे प्रेरित है, है ना। जैसे प्रगतिवाद है वह जैसे राजनीति के क्षेत्र में जो मार्क्सवाद है, साहित्य के क्षेत्र में उसको हम कहते हैं प्रगतिवाद। तो आपको पूरा उसके बारे में जानकारी होनी चाहिए, मार्क्सवाद के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए, तभी आप प्रगतिवाद को उससे रिलेट कर पाएंगे। तो अवधारणाओं को समझकर याद करना है, कॉन्सेप्ट को समझकर याद करना है। खाली ये नहीं कि आपको परीक्षा पास करने के दृष्टिकोण से आप नोट्स वगैरह को रट लेते हैं, ऐसा नहीं करना है। समझ विकसित करेंगे और अपने अपने शब्दों में यदि आप लिखेंगे तो निश्चित रूप से आपको अच्छे नंबर मिलेंगे। क्योंकि बहुत सारे छात्र एक ही किताब एक ही तरीके के नोट्स से पढ़ लेते हैं और सब एक जैसा उत्तर लिख कर आ जाते हैं, तो उससे क्या है, फ़ायदा होने वाला नहीं है, एवरेज मार्किंग हो जाती है उससे। इसके बाद है आपको स्तरीय और प्रमाणिक पुस्तकों का अध्ययन करना। स्तरीय और प्रमाणिक पुस्तक मतलब जैसे हिंदी साहित्य का इतिहास है तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास हो गया, फिर डॉक्टर नगेंद्र का हिंदी साहित्य का इतिहास हो गया, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास हो गया। इस तरह की जो प्रमाणिक किताबें हैं, मैंने कुछ किताबों का नाम बताया आपको, तो ऐसे ही जो बड़े बड़े राइटर हुए हैं इंडिया के, उनकी किताबों को आपको अध्ययन करना है। मतलब खाली गाइड वगैरह वगैरह के भरोसे में आप ना रहें, प्रामाणिक पुस्तकों का अध्ययन करें। जो स्थापित जो लेखक हैं, जो बड़े बड़े लेखक हैं हिंदी साहित्य के, हिंदी आलोचना के क्षेत्र के जो बड़े बड़े लेखक हैं, उनकी प्रामाणिक कृतियों का आपको अध्ययन करना है। इसके बाद है अवधारणाओं का तुलनात्मक अध्ययन। आपको मालूम है जो पश्चिमी साहित्य है वहाँ अवधारणाएं पहले विकसित हो जाती हैं, बाद में हमारा, क्योंकि हमारा देश बहुत दिनों तक परतंत्र रहा, और पश्चिम में क्या है, वेस्टर्न कंट्रीज़ में जो अवधारणाएं जन्म ली बाद में हमारे हिंदुस्तान में आ गई और उससे प्रभावित बहुत सारी अवधारणाएं हैं। जैसे भारतीय काव्यशास्त्र तो अपना खुद का है, लेकिन जो पाश्चात्य काव्यशास्त्र की आज जब आज जब हम अवधारणाओं को पढ़ते हैं तो वे कहाँ से आई हैं, वेस्टर्न कंट्री से आई हैं, यूरोपियन कंट्री से आई हैं। तो हमको जैसे कि छायावाद और रहस्यवाद, इसके साथ हम तुलना करते हैं रोमांटिसिज्म की, तो ये आपको तुलनात्मक अध्ययन करना आना चाहिए। पश्चिम से जो आई हुई अवधारणाएं हैं और जो भारतीय अवधारणाएं हैं उनके अगेंस्ट में, जैसे मार्क्सवाद और प्रगतिवाद है, इनका तुलनात्मक अध्ययन करना और वहाँ कौन कौन से फेमस राइटर्स हुए हैं, जैसे कि छायावादी कवि हैं सुमित्रा नंदन पंत, वैसे ही वेस्टर्न कंट्रीज़ में जो अंग्रेजी कवि हैं वो कौन है, विलियम वर्ड्सवर्थ हैं। तो इनकी ऐसे तुलना करना आपको आना चाहिए। तो आपको तुलनात्मक अध्ययन करके पढ़ना है, ये बात आप ध्यान में रखिएगा, कोई बहुत बड़े परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं तो। इसके बाद है आपको अधिक से अधिक पढ़ना। साहित्य ऐसा नहीं कि जो आपका सिलेबस है सिर्फ उसी को पढ़ना है। जैसे मुंशी प्रेमचंद जी के गोदान यदि आपके सिलेबस में उसी को पढ़ना है, ऐसा नहीं। यदि आपको वक्त मिले तो उनकी अन्य किताबों को भी पढ़ना है, मानसरोवर की कहानियाँ पढ़नी है। तो इस तरह आप अपने सिलेबस तक ही लिमिटेड मत रहिए। जो साहित्य का जो संसार है वह अनूठा संसार है। जैसे आपने मैला आंचल पढ़ लिया तो नहीं मेरे सिलेबस में मैला आंचल है, प्रति परिकथा भी पढ़िए फणीश्वरनाथ रेणु की। वैसे ही राग दरबारी पढ़ लिया तो खाली एक ही नहीं, उनसे रिलेटेड अन्य किताबों को भी पढ़ें, ठीक है ना। तो आपको क्या है, अधिक से अधिक पढ़ने की आदत डालनी चाहिए। हिंदी साहित्य के छात्र की जो सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है कि वह साहित्य को पढ़ने का शौकीन होता है, अधिक से अधिक साहित्य को वह पढ़ना चाहता है और पढ़ के समझता है। इसके बाद यह है, हिंदी साहित्य में यदि आप अच्छा कमांड हासिल कर लेते हैं, हिंदी विषय में और हिंदी साहित्य में यदि आप अच्छा कमांड है आपका, यदि बहुत अच्छा आपने उस पर पकड़ मजबूत कर लिया तो आपका करियर तो बन ही जाएगा। करियर की तरह से आप तरफ से आप निश्चिंत रहें। आपने अवधारणाओं को समझ लिया है, बहुत अच्छे से किताबों को पढ़ा है, तो करियर तो आपको बन जाएगा। तो इसलिए तनाव रहित पढ़ना है। हिंदी साहित्य केवल परीक्षा पास करने का विषय नहीं है, क्योंकि जो साहित्य है वह संवेदना का, मानवीय भावनाओं का मूर्त रूप साहित्य है। जो लिखित सामग्री हम पढ़ते हैं वह क्या है, मानवीय भावनाओं का, मानवीय संवेदनाओं का मूर्त रूप है। तो दिन भर आप करियर को ध्यान में लेकर नहीं पढ़ना है, आपको तनाव रहित होकर बहुत ही शांत भाव से, बहुत ही प्यार से उसको पढ़ना है। अन्य सब्जेक्ट की तरह तनाव देने वाला सब्जेक्ट यह नहीं है। इसके बाद एक महा एक बात चीज़ जो आप लोग प्राय इग्नोर कर देते हैं, इसकी उपेक्षा कर देते हैं, वह है डिक्शनरी देखना, शब्दकोश देखना। बहुत ही सरल सरल जो शब्द होते हैं उनका तक आज के आजकल के छात्रों को मतलब अर्थ पता नहीं होता।
कई बार मैं मेरे नोट्स में बोलते हैं या फिर मेरे लेक्चर में बोलते हैं कि सर आप बहुत कठिन शब्दों का प्रयोग करते हैं, तो वास्तव में शब्द कठिन नहीं होते, आप लोगों में डिक्शनरी देखने की आदत नहीं होती। मैं हमेशा बोलता हूँ हिंदी की बहुत अच्छी एक, एक डिक्शनरी आपके पास होनी चाहिए। एक शब्दकोश हिंदी की और एक शब्दकोश अंग्रेजी की आपके पास हमेशा होनी चाहिए। हिंदी साहित्य का छात्र कुछ भी पढ़ रहा है यदि, तो उसके पास क्या होना चाहिए, हमेशा शब्दकोश उसके पास में होना चाहिए। और किताब में यदि कोई शब्द कठिन आता है तो बगल में ही आप पेंसिल से उसका मीनिंग वहाँ पर लिख सकते हैं शब्दकोश देखकर। तो एक बार आप मेहनत करेंगे जीवन भर के लिए वहाँ पर पेंसिल से लिख सकते हैं, चाहे तो पेन से भी लिख सकते हैं, आपकी इच्छा है। इसके बाद है स्वयं के नोट्स तैयार करना, दूसरों के नोट्स के ऊपर निर्भर ना रहें। जो भी अच्छी अच्छी किताबें हैं या तो स्वयं आपके पास हैं या फिर आपके मित्रों के पास होगी उनसे लेकर, या फिर पुस्तकालय से आप अच्छी अच्छी किताबें इशू करवाकर आप अपने खुद के नोट्स तैयार करें, दूसरों के नोट्स के भरोसे न रहें। इससे दो फायदा होगा, एक तो लिखते समय बहुत सारी बातें आपको स्वतः ही याद हो जाती हैं और दूसरी बात यह है कि आपकी लिखावट भी सुधरती चली जाती है और लिखने की स्पीड भी बढ़ जाती है। क्योंकि यूपीएससी वगैरह एग्जाम में या पीएससी वगैरह जो एग्जाम में बहुत तेज़ी से बहुत सारी बातों को लिखना पड़ता है, तो आपको क्या होगा, नोट्स तैयार करने से तीन चार फायदा है। एक तो आपका खुद का नोट्स तैयार हो जाएगा, आप विषय वस्तु से पूरी तरह परिचित हो जाएंगे, आधी बातें लगभग उसी समय याद हो जाती है, आपकी हैंड राइटिंग भी सुधर जाती है और राइटिंग स्पीड भी बढ़ जाती है। तो यह सारे फायदे हैं। इसके बाद स्तरीय और मानक पुस्तकों का अध्ययन का तो आपको हमेशा ध्यान में रखना है। बाजार में क्या है, बहुत सारी किताबें आती हैं, गाइड्स और नोट्स वगैरह मिल जाते हैं, तो ये शॉर्टकट रास्ता अपनाकर सिर्फ आप बीए या एमए तो कर सकते हैं, लेकिन कोई बड़ी उपलब्धि हासिल नहीं कर सकते। परीक्षा में ठीक है अच्छे अंक भी आ जाएंगे, लेकिन वास्तव में जब आप प्रतियोगी परीक्षा देंगे या फिर जब आप साक्षात्कार वगैरह में जब शामिल आप होते हैं तो इनसे आपको कुछ फ़ायदा होने वाला नहीं है। यदि आपका उद्देश्य सिर्फ बीए करना, एमए करना, कोई डिग्री हासिल करना है, तब आप तो कर सकते हैं। लेकिन यदि आपका कोई बड़ा उद्देश्य है, बड़ा लक्ष्य है, जो कि प्रायः रहता है, है ना, आप अच्छे अच्छे विश्वविद्यालय में पढ़ना चाहते हैं या बड़ी उपलब्धियां हासिल करना चाहते हैं, तो आपको स्तरीय मानक और प्रामाणिक पुस्तकों का अध्ययन करना आवश्यक है। समय समय पर मैं किताबों की सूची आपको उपलब्ध कराते रहता हूँ। मैं नहीं जानता कि कितने छात्र इसको देखेंगे, क्योंकि इस टाइप के लेक्चर्स में बहुत ज़्यादा छात्र इंटरेस्टेड नहीं होते। लेकिन मेरा उद्देश्य सिर्फ आपको पढ़ाना नहीं है, मेरा उद्देश्य आपको दिशा देना है। इसीलिए आप लोगों ने देखा होगा कि मैं अवधारणाओं को स्पष्ट करने में बहुत ज़्यादा जोर देता हूँ और बहुत ही डीपली और गहराई में जाकर किसी भी किसी भी अवधारणा को समझाता हूँ। और प्राय ऐसा होता है कि मेरे लेक्चर्स बहुत लंबे हो जाते हैं, जो कुछ लोगों को पसंद नहीं भी आते। लेकिन यहाँ पर आप लोगों को मेरा लेक्चर पसंद आएगा कि नहीं आएगा, ये मेरा उद्देश्य नहीं है। यदि एक भी छात्र गंभीरता से मेरे लेक्चर को देखता है तब उसको पूरा फायदा मिलना चाहिए, ठीक है। इसके बाद जो कविताएं वगैरह हैं उसमें आपको सस्वर पाठ करने का आदत डालना चाहिए, स्वर के साथ उसको पढ़ने का आदत डालना चाहिए, है ना। इससे क्या होगा, आपका उच्चारण भी शुद्ध होगा, आप कविता और साहित्य का आनंद उठाना भी सीखेंगे।
जैसे हरिवंश राय बच्चन जी की कविता है जो बीत गई सो बात गई, और भी बहुत सारी कविताएं हैं। तो मेरा एक दूसरा चैनल है ऑल इन वन चैनल है, उसमें मैं कविता का पाठ करता हूँ ताकि बच्चों में रुचि जागृत हो। जैसे सवैया है, रसखान का जो सवैया होता है, है ना, मानुष हो तो वह रसखानी। तो इन सब चीज़ों को आपको सस्वर पाठ करना आना चाहिए। आप आनंद भी उठाएंगे और आपका उच्चारण भी शुद्ध होता चला जाएगा। साथ ही यदि कभी आपको मंच पर जाने का मौका मिला तब आपका जो, आपकी जो अभिव्यक्ति है, आपके जो एक्सप्रेशंस हैं वो बहुत ही बेहतरीन रहेंगे। यदि आप कहीं पर बोलते हैं, आजकल इंटरव्यू में भी बोल देते हैं कि ये कुछ सुनाइए आप, तो वहाँ के लिए भी आपको तैयार रहना है। आपके प्रिय कवि कौन है, उनकी कोई कविता सुनाइए गाकर, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। इसके बाद है अपने मित्रों के साथ चर्चा परिचर्चा करना, साहित्यिक गतिविधियां मतलब जैसे वाद विवाद है, इन प्रतियोगिताओं में भाग लेना, चर्चा प्रतियोगिता, लोगों के साथ जो चर्चा परिचर्चा करना अपने मित्रों के साथ में, कोई साहित्यिक कृति पढ़कर उसका एनालिसिस करना, विश्लेषण करना, और विभिन्न प्रतियोगिताओं में आपको भाग अवश्य लेना चाहिए। चाहे आपको प्रथम स्थान मिले, द्वितीय मिले, ना मिले, ये अलग मैटर है, लेकिन आपको विभिन्न प्रतियोगिताओं में भाग अवश्य लेना चाहिए। चाहे वाद विवाद हो, चाहे भाषण हो, चाहे कविता पाठ हो, चाहे निबंध लेखन हो, तो इंटर कॉलेज वगैरह होता है या इंटर यूनिवर्सिटी होता है, जो भी होता है, उसमें आपको भाग जरूर लेना चाहिए। तो इससे क्या होगा, आप में एक कॉन्फिडेंस, आप में एक आत्मविश्वास विकसित होने लगेगा धीरे धीरे। आप लोगों के बीच में जाएंगे, अपने आप को एक्सप्रेस करेंगे, अभिव्यक्त करेंगे, और इससे आपको साक्षात्कार में बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। आप लोगों को फेस करना सीखेंगे। इंटरव्यू बोर्ड खासकर जो साक्षात्कार में उन छात्रों को बहुत अच्छे अंक मिलते हैं जो बोलने में कुशल होते हैं, है ना। कई बार ऐसा होता है कि आप भले आपको उत्तर पता ना हो, लेकिन फिर भी आप इंटरव्यू बोर्ड को इम्प्रेस करने में सफल हो जाते हैं। तो बोलने की जो क्षमता है इन्हीं सब बातों से विकसित होती है। तो हिंदी साहित्य के छात्र को हमेशा प्रयास करना चाहिए कि वह बोलने की क्षमता विकसित करे और लिखने की क्षमता भी विकसित करे। तो दो बातें आप हमेशा नोट कर लें, जब भी आपको मौका मिले कहीं बोलने का तो ज़रूर बोलें। इस बात का परवाह ना करें कि लोग क्या कहेंगे, है ना। लोगों का काम है कहना, उनको कहने दीजिए। आपको अपनी बात रखनी है और उच्चारण आप शुद्ध रखिए, स्पेलिंग सही रखिए। इसके बाद जो है लिखित परीक्षा में अच्छे अंक लाने के लिए आपको कवियों व लेखकों की पंक्तियों का उदाहरण देना बहुत ही ज़रूरी होता है। जैसे आप कोई नाटक पढ़ रहे हैं तो किसी पात्र का जो कथन है, जयशंकर प्रसाद जी ने क्या लिखा, या फिर कोई कविता कामायनी के बारे में कुछ लिख रहे हैं तो वहाँ कामायनी से उदाहरण देना, है ना। जैसे कामायनी एक महाकाव्य है, कुछ उदाहरण वहाँ पर देना। उदाहरण मतलब होता है कोटेशंस, कोट करना लाइंस को। और यदि दो कलर लिखने में अलाउ है तो ब्लैक कलर से आप कोटेशन उसका कोट कर दें जो भी पंक्तियाँ हैं। तो लिखित परीक्षा में उदाहरण देना बहुत ही ज़रूरी होता है। और ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में तो पूछा जाता है कि ये किसका कथन है या किस पात्र का कथन है, किसने कहा है। इसके बाद एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात जिसको छात्र प्राय उपेक्षा कर देते हैं या डरते हैं।
वह हिंदी के साथ साथ यदि आपका अंग्रेजी में भी भाषा में अच्छी पकड़ है तो वह सोने पे सुहागा है। और अंग्रेजी में कोई महारत हासिल करना हिंदी से ज़्यादा सरल है। दो तीन महीने आप थोड़ा सा ध्यान दे देंगे, एक आध घंटा, तब बहुत अच्छी अंग्रेजी आप सीख सकते हैं, है ना। इंग्लिश में क्या है, ग्रामर पर आपका कमांड अच्छा होना चाहिए, व्याकरण में, बाकी आप तो पढ़ते पढ़ते हो जाता है। तो अंग्रेजी आप समाचार पत्र है तो एडिटोरियल पढ़ें, संपादकीय, दोनों ही समाचार पत्रों का, हिंदी समाचार पत्र और अंग्रेजी समाचार पत्र दोनों का संपादकीय पढ़ने की आदत जरूर डालिए। एडिटोरियल जो पेज होता है उसमें समसामयिक विषयों पर बहुत अच्छे लेख होते हैं। तो यदि आप किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, साक्षात्कार में बहुत काम आता है या फिर निबंध लिखने में बहुत काम आता है, तब हिंदी और अंग्रेजी दोनों के समाचार पत्रों का एडिटोरियल या संपादकीय जो पृष्ठ होता है उसको आप पढ़ने की आदत डाल लें। समाचार पत्र तो ऐसे भी आपको रोज़ पढ़ना चाहिए। इसके बाद जब आप किताबों को पढ़ते हैं तो ठीक है, साफ सुथरे ढंग से आप उसको अंडरलाइन करके या फिर हाईलाइट करके ज़रूर रखिए। जो महत्वपूर्ण बातें हैं या फिर जो बार बार परीक्षा में, जैसे ऑब्जेक्टिव टाइप वाले क्वेश्चन बार बार परीक्षा में जो प्रश्न आ रहे हैं, चाहे आचार्य रामचंद्र शुक्ल की किताब आप पढ़ रहे हैं हिंदी साहित्य का इतिहास, तो वहाँ से कबीर दास जी के बारे में, तुलसीदास जी के बारे में, जिनके बारे में जो कथन बार बार आ रहे हैं उसको हाईलाइट करके अंडरलाइन करके जरूर रखें। यदि नेट की तैयारी कर रहे थे कौन कौन से वर्ष में ये प्रश्न आया हुआ है, जैसे दिसंबर 2023 में आया है, जून 2023 में आया, कब आया, तो छोटा सा पेंसिल से आप वहाँ पर लिख रहे हैं तो आपको उसका महत्व तो पता रहेगा कि मुझे भाई इस बात को ध्यान में रखना है, ये प्रश्न बार बार आ रहा है परीक्षा में, ठीक है। इसके बाद किसी भी परीक्षा की तैयारी आप कर रहे हैं तो पहला तो बात है पैटर्न, कि वह लिखित परीक्षा है कि ऑब्जेक्टिव टाइप है। लिखित परीक्षा है तो कितने घंटे का है, उसके आधार पर आपको तैयारी करनी है। तीन घंटे का पेपर है कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में कितना शब्द लिखना है, कितने देर तक मैं लिख सकता हूँ, तो पैटर्न आपको पता होना चाहिए। पैटर्न और सिलेबस, पैटर्न और सिलेबस को ध्यान में रखकर किसी भी परीक्षा की तैयारी पुराने प्रश्न पत्रों को ध्यान में रखकर करना चाहिए। हमेशा आपके पास चाहे लिखित परीक्षा हो चाहे फिर आपका ऑब्जेक्टिव टाइप परीक्षा हो, पिछले पाँच दस साल के प्रश्न पत्रों का आप, उस पर आपका पूरा कमांड होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए। और ऑब्जेक्टिव टाइप में तो कम से कम दस साल का आपको पूरा पता होना चाहिए, और लिखित परीक्षा में कम से कम पाँच साल, जो लिखित जो डिस्क्रिप्टिव टाइप वाले जो प्रश्न पत्र हैं तो कम से कम पाँच साल के प्रश्न पर पूरे आपसे बनने चाहिए हर समय, ये ध्यान में रखिएगा। इसके बाद वर्तमान समय में हिंदी के संबंध में सूचना प्रौद्योगिकी के बहुत सारे टूल्स उपलब्ध हैं। टूल्स मतलब उपकरण हिंदी के क्षेत्र में, जैसे कि यूनिकोड हो गया, गूगल ट्रांसलेशन हो गया, स्पीच टेस्टर हो गया, मतलब जिसमें बोलकर भी आप टाइप कर सकते हैं। तो ये सूचना प्रौद्योगिकी का भी आपको बहुत ही अच्छा ज्ञान होना चाहिए। मतलब हिंदी के क्षेत्र में जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के जो डेवलपमेंट्स हो रहे हैं, जो जो विकास हो रहा है सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में हिंदी को लेकर, तो उसकी पूरी आपको जानकारी होनी चाहिए कि यूनिकोड क्या है, कैसे काम करता है और हिंदी के क्षेत्र में उसका क्या महत्व है। मशीनी ट्रांसलेशन है, गूगल ट्रांसलेशन है, तो इन सब बातों को आपको पूरी ध्यान में रखना है। और जो राजभाषा है, राजभाषा मतलब प्रयोजन मूलक हिंदी के बारे में भी आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि आज हिंदी का क्षेत्र बहुत ज़्यादा व्यापक हो गया है।
इसके बाद एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखिए, अकेले मत पढ़ते रहिए। या फिर कुछ लोगों में होता है अपना नोट्स या फिर अपनी किताबों को छुपा कर रखना, दो दोस्तों का साथ शेयर नहीं करना, अकेले पढ़ते रहना, इन सब चीज़ों से कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। क्योंकि दो छात्रों को आप सेम नोट्स दे दीजिए, सेम किताब दे दीजिए, सब कुछ दे दीजिए, लेकिन परीक्षा में जो उनका प्रदर्शन होता है वह पूरी तरह एक दूसरे से भिन्न होता है। मतलब परीक्षा में सफल होना, अच्छे अंक लाना, ये अलग ही मामला होता है। तो ऐसा कुछ लोगों में यह प्रवृत्ति होती है कि मेरा नोट्स क्यों मैं दूँ, मैं क्यों बताऊँ, है ना। मतलब शेयर करना सीखिए, साझा करना सीखिए, दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ चर्चा पर चर्चा में भाग लीजिए और उनके साथ किताबों का नोट्स वगैरह का शेयर करिए, साथ में बैठकर पढ़ने की आदत डालिए। लेकिन साहित्यिक चर्चा हो तब, बेवजह का बकवास वहाँ पर नहीं होना चाहिए। इसके बाद समय समय पर आपको टॉपिक को दोहराना है। जो नोट्स आपने बनाया है, जो किताब आपने पढ़ी, समय समय पर आप उसको दोहराते रहिए और हमेशा बिंदुवार नोट्स तैयार करें। मतलब डिस्क्रिप्टिव टाइप अगर यदि आपका आंसर लिखना चाह रहे हैं डिस्क्रिप्टिव टाइप, तो सबसे शुरुआत में आप तो पॉइंट्स को लिख लीजिए, है ना। मतलब परीक्षा के लिए नहीं बता रहा हूँ, घर में जो आप नोट्स बना रहे हैं तो आप पूरा पॉइंट्स लिख लीजिए, प्रस्तावना, point number one, point number two, three, four, five, six, और आखिरी में निष्कर्ष या उपसंहार लिखना बहुत ही ज़रूरी होता है डिस्क्रिप्टिव में। और यदि आप ऑब्जेक्टिव टाइप उसके लिए तैयारी कर रहे हैं तो बिंदुवार आप नोट्स बना लीजिए, स्टार या डॉट लगाकर। तो बिंदु हमेशा आप नोट्स बनाते हैं, वो हमेशा आपको बिंदुवार पॉइंट वाइज नोट्स बनाकर ज़रूर रखें। तो ये कुछ महत्वपूर्ण टिप्स हैं, लेकिन एक बात जो मैं आपको शुरू में बोला हूँ वो सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। टेक्स्ट बुक जो होते हैं, जो पाठ्यक्रम में सिलेबस में शामिल जो टेक्स्ट बुक होते हैं, उसको आप थारोली पढ़िए। आपको चाहे मज़ा आ रहा हो ना आ रहा हो, आपको उसमें रुचि हो या ना हो, या अलग मैटर है, आप उसको थारोली पढ़िए। और जो टेक्स्ट बुक में जो कठिन शब्द आते हैं, शब्दकोश से मीनिंग देखकर आप वहाँ पर अंडरलाइन करके उसके मीनिंग को आप पेंसिल से बगल में ज़रूर लिख लें। तो ये काम आपको करना ज़रूरी है, तो निश्चित रूप से आप अपनी परीक्षाओं में सफल होंगे। ये सारी बातें मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अभी निकट भविष्य में आपके यूजीसी नेट के एग्जाम होने वाला है, C B A T P G exam होने वाला है, और जो भी परीक्षाएँ बहुत सारे राज्यों में असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्तियाँ भी होने जा रही है। तो इन सब बातों को यदि आप ध्यान में रखते हैं तो निश्चित रूप से आप सफल होंगे। विशेष रूप से साक्षात्कार के दौरान यदि आप मुखर नहीं हैं, बोलने में सकुचाते हैं, नज़र से नज़र मिलाकर बात नहीं करते हैं इंटरव्यू बोर्ड में, तो बहुत ही नकारात्मक असर आपको पड़ता है। मतलब इंटरव्यू बोर्ड को आपको घूर कर नहीं देखना है, लेकिन आपको जिस साक्षात्कार करने वाले जिस मेंबर ने आपसे प्रश्न पूछा है उनकी आंखों से आंखें मिलाते हुए आपको जवाब देना है। मतलब शर्माना नहीं है, झिझकना नहीं है, लेकिन घूर कर भी आपको नहीं देखना है, आपको अपने आत्मविश्वास का परिचय देना है। तो ये सारी बातें थी जो मैं आपको बताना चाह रहा था चाह रहा था। और मेरा उद्देश्य सिर्फ आपको पढ़ाना नहीं रहता, मेरा उद्देश्य क्या है, आपको दिशा देना है। बहुत सारे यहाँ पर मतलब एजुकेटर यहाँ पर उपलब्ध हैं यूट्यूब में, आप उनसे पढ़ते होंगे। बड़े बड़े चैनल हैं, मेरे चैनल को लोग छोटा चैनल बोलते हैं, लगभग आठ हज़ार सब्सक्राइबर हैं, लोग सब्सक्राइब नहीं करते, पता नहीं क्यों, अलग मामला है।
तो सब्सक्राइब करना नहीं करना आपकी इच्छा के ऊपर है, लेकिन मेरा उद्देश्य रहता है छात्रों को उनकी मंजिल तक पहुंचने में कुछ सहायता कर सकूं। थोड़ा बहुत जो मैं जानकारी मुझे रहती है, जो ज्ञान है थोड़ा बहुत, वो मैं आपसे शेयर करता हूँ, अवधारणाओं को समझाने का प्रयास करता हूँ, हाँ, दिशा देने का प्रयास करता हूँ। और मेरे चैनल के बहुत सारे छात्र सफल भी हुए हैं, वो मुझे संदेश भी भेजते रहते हैं कि सर हमारा पीजी में एडमिशन हो गया है या फिर मैं यूजीसी नेट मैंने क्लियर कर लिया है। तो ऐसे बहुत सारे छात्रों के संदेश आते रहते हैं। मेरी इसमें कोई भूमिका नहीं है, मेरा उद्देश्य सिर्फ आपको दिशा देना है कि भाई ये डायरेक्शन है, इस तरफ आप चले जाइए, इस तरह से आप तैयारी करिए, तो इससे बहुत सारे लोगों को फ़ायदा हो रहा है और यही मेरी उपलब्धि है। तो आज के लिए बस इतना ही। यदि आज का मेरा यह लेक्चर आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख के जरूर बताएं, और इसमें कौन सा बिंदु आपको सबसे अच्छा लगा जो आपको पता नहीं था, ये भी ज़रूर आप लिखें। साथ ही साथ अपने मित्रों के साथ भी साझा करें, और यदि मेरे चैनल में नए हैं तो आप सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।